आज मार्केट में एक बहुत बड़ी हमें बिकवाली देखने को मिला है। बैंक निफ्टी आज लगभग 1000 पॉइंट तक नीचे गिर चुका था। वर्ल्ड मार्केट की तरफ अगर हम रुख करते हैं तो आज का वर्ल्ड मार्केट लगभग कल से थोड़ा बहुत स्टेबल दिखाई दे रहा है। और यहाँ पर यूरोपियन मार्केट्स का ध्यान देंगे तो यूरोपियन मार्केट्स यूएस मार्केट्स के मुकाबले में थोड़ा सा यहाँ पे नीचे आ, गिरा हुआ नजर आ रहा है। साथ में एशियन मार्केट्स की तरफ अगर हम ध्यान देते हैं तो हमें यहाँ पर पूरा का पूरा ये लाल रंग ही दिखाई दे रहा है। इसी के साथ मैंने कल भी आपको बताया था कि वर्ल्ड मार्केट ज़्यादातर कल के दिन जो कल बीत चुका है मार्केट पूरी तरीके से लाल हुआ पड़ा था, जिस वजह से आज इतना बड़ा एक मार्केट में हमने बिकवाली देखा है। साथ में अगर हम कारण जानने की अगर कोशिश करते हैं कि मार्केट में इतनी बड़ी बिकवाली क्यों आई, उसके पीछे सबसे पहला अगर कारण है वो है आपका एफ I की बिकवाली। आज अगर देखेंगे तो मार्केट में एफ I ने लगभग यहाँ पर कल के दिन पचास हजार करोड़ से ज़्यादा बिकवाली कर रखी थी। इसके अलावा ग्लोबल मार्केट का जो इफेक्ट था, जो मैंने आपको कल भी बताया था कि मार्केट बहुत ज़्यादा गिरा, मार्केट में एक तेज़ी तेज़ गिरावट आने की संभावना है और इसी के डर के चलते मार्केट में एफ I अपने पूरी तरीके से पोजीशन को खाली तो नहीं करेंगे, पर ज़्यादा निकासी शुरू है, वो लगातार शुरू है। यहाँ पर देखिए ग्लोबल मार्केट का इफेक्ट तो हमारे भारतीय बाजार पे तो पड़ा है, इस ब-, इसके ऊपर तो किसी का बस नहीं है, ना ही कोई कर सकता है, लेकिन एफ I सबसे ज़्यादा अभी परेशान करने वाले आंकड़े सामने लेके आ रहे हैं। मार्केट जितना भी चाह रहा है ऊपर उठने की, लेकिन एफ I की वजह से देखिए यहाँ पे और एक रीज़न सामने है, वो है आपका यूएस का इलेक्शन। जब तक मार्केट में यूएस में अगर आप देखेंगे तो डोनाल्ड ट्रंप अभी प्राइस बेच रहे हैं और बहुत सारी घटनाएं ऐसी हो रही है और यूएस में इलेक्शन को लेके बहुत ज़्यादा एक सीरियसनेस पसरा हुआ, उसका असर उसके मार्केट पे पड़ रहा है और वहाँ का असर जो भी होता है उसका असर हमारे भारतीय बाजार पे तो होना है। साथ ही में इसके अलावा भी अगर मैं बात करूँ तो इस बार जो एक बॉन्ड का जो एक चलन चल रहा है उसमें भी बहुत सारी कारण के वजह से मार्केट में हमको एक बिकवाली देखने को मिल रहा है। देखिए निफ्टी का आज बंद हुआ है 24,211 के पास और मार्केट आज लगभग 218 पॉइंट मार्केट नीचे आके गिरा है।
और हमने कल आपको एक ये बहुत स्टैंडर्ड एक ट्रेंड लाइन भी बना के दिखाया था जिसके थ्रू मार्केट में अच्छा खासा बिकवाली को ट्रैक किया जा सकता है और मार्केट जिस जगह से सपोर्ट ले सकता है उस जगह के बारे में भी हमने कल के दिन आपसे डिस्कस किया था। कल मार्केट पूरी तरीके से एक इंडिसीजन कैंडल बनाया था जहां पे ये पता नहीं चल पा रहा था कि मार्केट किस तरफ रुख करेगा और मार्केट में परसों का जो लो होगा उसके नीचे अगर मार्केट आता है तो फिर हमको यहाँ पे अच्छा खासा बिकवाली देखने को मिल सकता है। और मार्केट ने आज बिल्कुल एग्जैक्टली वही किया। अगर आप देखेंगे तो मैंने आपसे कहा था कि मार्केट में पिछले दिन मतलब जो परसों का जो लेवल है, ये परसों का लेवल है 24,378, इस लेवल के नीचे मार्केट जैसी जाएगा हमें बिकवाली देखने को मिलेगा और मार्केट में आज वही हुआ। जैसे ही मार्केट यहाँ पे 24,378 मतलब परसों के लो के नीचे जैसे ही मार्केट काम करने लगा, मार्केट में हमने एक तेज बिकवाली देखना शुरू कर दिया और ये बिकवाली जाके इस सपोर्ट को जैसे टकराई वहां से फिर मार्केट वापस भी थोड़ा बहुत आज यहाँ पे करेक्ट हुआ है। देखिए मार्केट में ये जो बिकवाली का दौर है ये और तेज़ हो जाएगा जिस वक्त मार्केट इस लेवल से नीचे गिरना शुरू करेगा। इस लेवल से नीचे गिरेगा मार्केट में हम और ताबड़तोड़ गिरावट देखने के लिए प्रस्तुत होंगे, तैयार होंगे। अब के बार मार्केट धीरे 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 23,900 के पास आ रहा है। हमने 23,900 पे आज से कई महीने पहले भी कई बार हमने इस पे वीडियो बनाया है और बार बार कहा था कि 23,900 एक ऐसा आ, स्टेशन है जहां पे मार्केट को घूम फिर के आना पड़ेगा। और आज से ठीक दो महीने पहले मार्केट इस जगह पे आया था लगभग अगस्त महीने के आसपास, और मार्केट में फिर हम दोबारा अगस्त महीने के दो महीने बाद अब अक्टूबर में फिर से हम उसी जगह पे फिर उसी पायदान पे खड़े हैं। लेकिन इस बार थोड़ा सा बातचीत अलग हो रही है। अलग क्या है? अलग ये है कि मार्केट को देखेंगे तो अक्टूबर का पूरा महीना सिर्फ और सिर्फ गिरावट में चला गया है। ऐसे बहुत कम होता है। देखिए अगर आप जुलाई महीने की बात करेंगे मार्केट ऊपर गया, जून महीने की बात करेंगे मार्केट पहले थोड़ा नीचे आया फिर मार्केट ऊपर चला गया। हर महीने हम मार्केट को ऊपर जाते हुए देख रहे हैं, लगभग आज से नहीं कई महीने, और कोई ऐसा महीना नहीं है। अगर देखिए पिछले साल के अक्टूबर को देखेंगे तो मार्केट शुरुआत में थोड़ा ऊपर उठा फिर मार्केट नीचे आया, ऐसे हर महीने में है। लेकिन इस बार का महीना इतना अजीब है कि मार्केट इस महीने की शुरुआत से गिरता जा रहा है। हालांकि देखेंगे तो एक दो तीन दिन पहले से मार्केट गिरता जा रहा है और वो गिरावट अभी भी थमने का नाम नहीं ले रहा है। इसका मतलब ये काफ़ी बड़ा संकेत है कि मार्केट एक बहुत बड़े विनाश की तरफ मार्केट मुड़ रहा है। देखिए इस विनाश को रोकने के लिए मार्केट को कहीं ना कहीं जाके एक स्टेबल चीज़ें गुजारना पड़ेगा। साथ में मैंने इस लेवल के बारे में मैंने आपसे बताया था कि मार्केट जब इस लेवल को तोड़ेगा ना, मार्केट में हम गिरावट देखेंगे, क्योंकि मार्केट इस लेवल तक क्या कर रहा था कि मार्केट इस लेवल तक अच्छा खासा अपने आप को ठहरा हुआ था, लेकिन मार्केट जैसे इसके नीचे आना शुरू हुआ, मार्केट में हमने गिरावट देखना शुरू किया और मार्केट फिर से उसी जगह पे अभी है। अभी दोबारा यहाँ से अभी मार्केट का जो वीक पॉइंट है और स्ट्रॉन्ग पॉइंट है, उस दोनों को समझना पड़ेगा। स्ट्रॉन्ग पॉइंट बाइंग के तरफ है 400 का, 24,400 के ऊपर जाएगा मार्केट में फिर एक स्टेबिलिटी आने की शुरुआत होगी। और मार्केट जब तक इस लेवल के नीचे नहीं आता, अभी देखिए 23,900 मार्केट अभी कहाँ पे है, 211 के पास। तो एक बार कर सकता है कि मार्केट 24,000 के पास जाके मार्केट एक बार वहाँ पे स्टेबल होने की कोशिश कर सकता है, वो तो समय बताएगा, लेकिन सोमवार को फिर से गिरावट का एक अंदेशा रहेगा, इस बात को थोड़ा सा आप दिमाग में रखिएगा। लेकिन बाइंग की अगर मैं बात कर देता हूँ तो वो 400 के ऊपर ही होगा, उससे पहले बाइंग का सिनेरियो कहीं पे भी नहीं बन रहा है। 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे मार्केट को जैसे ही हम थोड़ा सा देखने की कोशिश करते तो यहाँ पे हमें कुछ चीज़ें बहुत सामान्य रूप से समझ में आने लगता है। मैंने आपसे कहा था कि मार्केट 24 तारीख के लो को इंपॉर्टेंस देगा, क्योंकि 24 तारीख का लो और 25 तारीख, माफ़ कीजिएगा 23 तारीख का लो और 24 तारीख का लो मार्केट के लिए इंपॉर्टेंट था। इसी लेवल के नीचे जैसे मार्केट आएगा मार्केट में हम गिरावट देखेंगे। और देखिए आज मार्केट शुरुआत के आधे घंटे में, मैं बार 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 एक ही बात करता हूँ, शुरुआत का आधा घंटा, शुरुआत का आधा घंटा बहुत मायने रखता है। लेकिन आज क्या हुआ कि शुरुआत के आधे घंटे में ही मार्केट पिछले दिन के ये 23 तारीख का लो, ये 24 तारीख का लो, इसी दोनों लो के नीचे मार्केट आ गया और वहीं से हमने सीधा सीधा गिरावट देखा और फिर मार्केट फाइनली जाके एक जगह जाके आपको यहाँ से सपोर्ट लेता हुआ नजर आया, फिर मार्केट यहाँ से फिर से ऊपर की तरफ चला गया है। अब बात आती है कि अभी आगे का क्या होगा, तो देखिए मार्केट में भी आगे की बात करेंगे तो मार्केट इस लेवल के ऊपर ही जाके 400 के ऊपर जाके मार्केट फिर से आपको एक बाइंग का नज़रिया दे सकता है, लेकिन उससे पहले नहीं देगा। नीचे सेलिंग की बात करते हैं तो मार्केट अगर कल गैप डाउन खुलता है, यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान से आपको सुनना पड़ेगा। मार्केट ये एक रेंज बनाया है मार्केट का, मैं आपको यहाँ पे एक चीज़ बना के दिखा दूँ तो आपको चीज़ें थोड़ा सा यहाँ पे आ, बहुत आसानी से आपको समझ में आने लगेगा। देखिए मार्केट का ये एक एक दायरा बना हुआ है, ये मार्केट का एक दायरा है, मार्केट का एक पोजीशन है, मार्केट का एक सपोर्ट रेंज है। मार्केट इस सपोर्ट रेंज के पास जैसे मार्केट में यहाँ से हमने एक अच्छा खासा मूव ऊपर की तरफ देखा है। कल के दिन मार्केट इस रेंज के पास, ये सपोर्ट का लाइन और मार्केट का ये पूरा एरिया, ये पूरा बाइंग जोन है, इसको याद रखिएगा, ये सेलिंग जोन नहीं है। मार्केट अगर कल इसी रूप में खुलता है और शुरुआत का आधा घंटा देखिएगा, मैं बस एक ही बात करता हूँ, अगर आधे घंटे के अंदर मार्केट अगर इसी लेवल के अंदर रहता है तो फिर आप जल्दबाजी हड़बड़ी मत करिए।
पहले मार्केट को इस रीजन के बाहर निकलने दीजिए, सर उठाने दीजिए, जैसे आज आखिर के कुछ पल में मार्केट अपना सर उठाया था। अगर मार्केट आज खुला रहता और मार्केट ऊपर जा सकता था, क्योंकि मार्केट को यहाँ पे एक अच्छा खासा बेस मिलने लगा था। कल भी यही होगा, अगर मार्केट गैप डाउन खुलता है और इस लेवल के नीचे ही रह जाता है तो मार्केट में हम एक अच्छा खासा यहाँ पे बाइंग कल के दिन देख सकते हैं। लेकिन बाइंग के लिए क्या करना पड़ेगा, फिर से सुनिए, इस रेंज को तोड़ के मार्केट को उठना पड़ेगा और कम से कम इस ये जो आपको रीजन दिख रहा है ब्लू कलर ग्रीन कलर का, इसके ऊपर मार्केट को कामकाज करना पड़ेगा, तब जाके मार्केट में हम यहाँ से धीरे धीरे मार्केट को ऊपर जाते हुए भी देख सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे बायर्स ने थोड़ा सा आज इंटरेस्ट दिखाया है, अच्छा खासा इंटरेस्ट दिखाया है। लेकिन अगर ऐसा नहीं होता है, अगर मार्केट उसके ऊपर गैप अप अगर खुल जाता है, तो ऐसे सिचुएशन पे क्या करेंगे? तो ऐसे सिचुएशन पे आपके पास कोई दूसरा चारा नहीं है जब तक मार्केट इस लो आज के क्लोज के नीचे काम ना करे। अगर मान लीजिए मार्केट गैप अप खुलता है, यहाँ कहीं खुलता है और 400 के नीचे खुलता है, तो ये पूरी तरीके से नो मैंस लैंड कहलाएगा। नो मैंस लैंड इसलिए कहलाएगा, हालांकि आपको यहाँ पे 200 पॉइंट आपको दिख रहा होगा, ऊपर 400 है, नीचे 200 है, लेकिन यहाँ पर बहुत आसानी से मार्केट आपको एक दिशा में काम करता हुआ नहीं दिखेगा। क्यों? क्योंकि 400 के पास स्ट्रॉन्ग सेलर है, नीचे 200 के पास स्ट्रॉन्ग बायर है, बीच में का है आपका नो मैंस लैंड, क्योंकि यहाँ पर मार्केट किसी भी दिशा में जाने के लिए तैयार होगा नहीं। मार्केट में यहाँ पे आपका मोमेंटम बना गया, बनेगा नहीं। मोमेंटम हुआ भी तो आपके प्रीमियम्स आपको बढ़ते हुए नजर नहीं आएंगे। तो ये जो एरिया रहेगा, इस एरिया में अगर आपसे हो सकता है तो थोड़ा वेट करके देखिए कि मार्केट का दिशा मार्केट क्या लेने के लिए इख्तियार कर रहा है, मार्केट कहाँ जाना चाहता है। अगर मार्केट इस लेवल से नीचे की ओर इस तरफ जाना चाहता है, तब मार्केट में आपको बड़ी सेलिंग यहाँ से दिखाई दे सकता है, जो आपको शुरुआती दौर में सीधा-सीधा 23,900 के पास लाके जाके रुकवा सकता है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आपसे मैं अगले वीडियो मिलता हूँ, तब तक के लिए जय हिंद।